हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई चैनल और आज मैं आपसे शेयर करूंगी एक ऐसा नास्ता जो की हाइप प्रोटीन युक्त है और हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही हेल्दी है इसको बच्चों के लिए और इसको बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए शुरू करते हैं या पर मैंने लिया ये कटोरी से दो कटोरी पका हुआ चावल एक टीस्पून जीरा आधी इंच अध्रक कटिवी तीन हरी मिर्च थोड़ा सा हरा धनिया अब इसी जार में हम अपनी राच जो हमने भीगा के रखी थी दाल इसको हम पीस लेंगे इसी के साथ और इसका बारीग स्मूथ सा पेस्ट हम बना लेंगे अब यह हमने पेस्ट त्यार कर लिया है अब यह गाड़ा है हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको एरज़स करेंगे यह बिलकुल तैयार है अब बनने के लिए थोड़ा पतला होना चाहिए गाड़ा नहीं होना चाहिए स्वादा अनुसार आप नमक डालीजिए अब तवे पे थोड़ा सा हम तेल लगाएंगे तेल को पुरे तवे पे अच्छे से फैला लीजिए अब इसको अलके हाद से घुमाईए यह बहुते आसानी से बन जाता है आप इतना बड़ा ना बना सके तो छोटा ही बनाएं यानि कि एक कर्ची बैटर ले आप दो नाले आज आप फुल रखेंगे हलका सा कॉर्णर से हम तेल लगाएंगे एक से दो मिनट के अंदर यह पक जाता है अब इसको पलट लीजिए और उलट पलट करके अच्छे से दोनों साइट से आप पका लीजिए इसको यह हमारा दाल का चीला बिल्कुल तयार है अब सेकेट नमर पर मैंने लिया एक कटोरी ओट्स ओट्स को में कडाई में थोड़ा सा रोस्ट कर लूँगी इसके साथ आप एक चमच जीरा भी इसके साथ भून लीजिए पांच मिनट भून जाने के बाद हम इसको एक थाली में दो मिनट के लिए ठंडा कर देंगे और उसके बाद हम इसको पीस लेंगे यहां बारिक हमने इसको पीस लिया है अब यह ओट्स का आटा जो हमने पीस लिया था इसको आधी कटोरी दही आधी कटोरी सूजी हरी मिर्च कटीवी एक चमच अधरक कटा हुआ थोड़ा सहरा धनिया अब इसको पानी डाल लीजिए और इसको अच्छे से आपस में इस मिसरण को मिला लीजिए अब इसको हम तकरीबन 20 से 30 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे तुरंत नया बनाएं कम से कम 15 मिनट अवश्य रखें 15-20 मिनट के बाद हम इसमें पानी डाल कर इसको एड़जस्ट करेंगे मिसरण को थोड़ा बहुत गाड़ा हो जाता है यह थोड़ा पतला कर लेंगे स्वादा नुसार नमक डालेंगे अब यह बनने के लिए बिल्कुल तयार है पैलाने के बाद आज कम कर लीजिए अब इसके उपर से हम डालेंगे हरी मिच्ट थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा कटा हुआ बारिक चॉप्ट किया हुआ प्याज मिर्च आपकी अकॉर्डिंग कम ज़्यादा हो सकती है अब पल्टे की मदद से थोड़ा सा इसको प्रेस कर लेंगे ताकि यह अच्छे से चिपक जाए और पलटे समय गिरे ना हलका सा कॉर्णर से हम ओएल लगा लेंगे इससे यह इसली निकल जाएगा और देखिए यह बहुत अच्छा पका हुआ है आप जितनी देर इसको रेस्ट कराएंगे इसके बैटर को यह उतना अच्छा और जालिदार निकलेगा उलट पलट करकर इसको पका लीजिए और यह हमारा दूसरा चिला बिल्कुल तयार है हम इसको उत्तपा भी कह सकते हैं यानि ओट का उत्तपा भी हम इसको कह सकते हैं यह खाने में भी उत्तपा के चिह से टेस्टी होता है और नमबर तीन पर है मूंकी डाल का चिला एक गिलास यहां पर मूंकी डाल और आदा गिलास चनी की डाल लिया है इसको राद भर भीगो के रख दीजिए अब हम इसको पीस लेंगे इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया तीन-चार हरी मिर्च एक इंच अद्रप का टुकड़ा एक टीस्पून जीरास चाहिए और इसका हम बारी स्मूठ सा पेस्ट तयार कर लेंगे बिलकुल इस तरह आप हम इसको एक बॉल में निकाल लेंगे इसको भी हम आदे घंटे के लिए रैस्ट करने के लिए रख देंगे आदे गंटे बाद हम इसमें पानी डाल के इसकी मिसरन को हम एड़ेंगे क्योंकि यह बहुत गाड़ा होता है स्वादानुसार नमक डालिए और मिला लीजिए और थोड़ा सा पानी हम इसमें डालेंगे एक दम गाड़ा भी नहीं होना चाहिए और एक दम पतला भी नहीं होना चाहिए अब यह बिल्कुल तैयार है बनने के लिए अगर आप इतना बड़ा ना बना सके तो आप छोटा भी बना सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इसमें हलका सा कॉर्णर से तेल लगा लीजिए ताकि यह इसली निकल जाएगा पल्टे के मदद से इसको कॉर्णर से थोड़ा से एक लीजिए ताकि यह अच्छे से दोनों तरप से पक जाए और यह हमारी मूंग की डाल का चीला तयार है एक दम तो यह थी मेरी मूंग की डाल की रेसिपी और बाकी दो और रेसिपी जो मैंने आपके साथ शेयर करी उमीद है यह आपको बहुत पसंद आई होंगी यह बहुत टेस्टी होती है अगर आपको पसंद आई होगी तो जरू ट्राय कीजिएगा और कुछ इंफोमेशन देनी रह गई होगी तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप जरूर वहां से चेक कर लीजिएगा तो फिर मुलूंगी मैं आप से बहुत जल अगली वीडियो में तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत जया माता रानी